हेलो इन्वेस्टर्स, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को HDFC Bank और SBI Bank के साथ में टोटल में 10 ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहां पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप लोग देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आ जाते हैं सबसे बड़े अपडेट के साथ में स्टार्ट करते हैं। तो कंपनी का नाम है D link India limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है D L I N K I N D I A. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें दो परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था three hundred and ninety five rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे दो डिविडेंड अनाउंस कर दिए हैं, एक है फाइनल डिविडेंड और दूसरा है one time special dividend. Final dividend announce किया गया है एट रुपीस का और जो स्पेशल डिविडेंड है वो अनाउंस किया गया है फाइव रुपीस का। टोटल में आपको आपके हर एक शेयर के ऊपर में थर्टीन रुपीस यानी कि तेरह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा, जिसको अगर आप कंपनी के करंट शेयर प्राइस के साथ में कंपेयर करेंगे आपको खुद ब खुद पता लग जाएगा एक काफी ज्यादा बेहतरीन डिविडेंड जो है कंपनी ने यहाँ पे अनाउंस कर दिया है। बाकी क्योंकि एकदम लेटेस्ट अनाउंसमेंट है तो इसको देने की एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। जैसे ही अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है टीवीएस श्री चक्रा लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है T V S S R I C H A K. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें लगभग ढाई परसेंट की तेजी देखने को मिली और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था four thousand sixty seven rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है forty seven point three four rupees का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में फोर्टी सेवन रुपीज थर्टी फोर पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट फिलहाल अभी अपकमिंग में है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है एनसीएल इंडस्ट्रीज लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है N C L I N D. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है लगभग पॉइंट फोर परसेंट के छोटे से करेक्शन के साथ में क्लोज हुआ था और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था टू हंड्रेड एंड सिक्स रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू पॉइंट फाइव जीरो रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में ढाई रुपए यानी कि दो रुपए पचास पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। Dividend वैल्यू ये भी हमें अच्छा देखने को मिल जाता है। बाकी इसको देने की भी एक्स डेट रिकॉर्ड डेट अभी अपकमिंग में है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा because जैसे ही एक्स डेट्स और रिकॉर्ड डेट्स आ जाएंगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा।
अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है इंडियन बैंक। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है I N D I A N B. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है एग्जैक्टली एकदम फ्लैट क्लोज होता हुआ देखने को मिला और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था 513 रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो इस कंपनी ने काफी धमाकेदार डिविडेंड अनाउंस करके रखा है ट्वेल्व रुपीस का। आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में बारह रुपए का डिविडेंड दिया जाएगा और इसको देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवेंथ ऑफ जून यानी कि सात जून की रहने वाली है। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है वर्धमान पॉलीटेक्स लिमिटेड। कंपनी का जो एनएससी कोड है वो है V A R D M N P O L Y. आज के ट्रेडिंग सेशन में इस कंपनी के शेयर पे हमें काफी ज्यादा शानदार तेजी देखने को मिली। लगभग पांच परसेंट की तेजी जो है आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी के शेयर ने दिखाई और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था वन हंड्रेड एंड टू रुपीस का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो वर्धमान पॉलीटेक्स ने जो है यहाँ पे स्टॉक स्प्लिट अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो वो टोटल में दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। चाहे फिर बेशक आपके पास में इस कंपनी के जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों का हर एक शेयर यहाँ पे दस दस शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस स्टॉक स्प्लिट को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो सेवनटीन्थ ऑफ मे यानी कि सत्रह मई की रहने वाली है। तो कल और परसों यानी कि पंद्रह और सोलह मई का दिन आप लोगों के पास में लास्ट दो दिन रहने वाले हैं इस कंपनी के शेयर को परचेस करने के लिए। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है Motilal Oswal financial services limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है M O T I L A L O F S. आज के ट्रेडिंग सेशन में कंपनी का जो शेयर है ऑलमोस्ट हमें फ्लैट क्लोज होता हुआ देखने को मिला। कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था two thousand two hundred and seventy one rupees का था। कंपनी के अगर ऑफिशियल अनाउंसमेंट की बात करें तो मोतीलाल ओसवाल ने जो है यहाँ पे स्टॉक बोनस अनाउंस करके रखा है थ्री इस टू वन के रेशियो से, जिसका मतलब ये है अगर आपके पास में इस कंपनी का एक शेयर है तो यहाँ पे आपको तीन शेयर्स एज अ बोनस मिलेंगे। टोटल में जो आपका एक शेयर है वो चार शेयर्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। अब बेशक आपके पास में इस कंपनी के चाहे जितने मर्जी शेयर्स हो, आप लोगों को आपके हर एक शेयर के ऊपर में तीन शेयर्स का बोनस दिया जाएगा। एंड इस बोनस को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है वो अभी भी अपकमिंग में है, कंपनी ने अनाउंस नहीं करी है। जैसी अनाउंसमेंट आ जाएगा मैं आप लोगों को इंटीमेट कर दूंगा, तो आप लोग पॉजिटिवली चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिएगा। अगले शेयर की बात करें तो कंपनी का नाम है HDFC bank limited. Company का जो एनएससी कोड है वो है H D F C B A N K. आज के ट्रेडिंग सेशन में एच डी एफ सी का जो शेयर है पॉइंट फोर फोर परसेंट के एक पॉजिटिव नोट के ऊपर में क्लोज हुआ और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था one thousand four hundred and sixty one rupees का था।
अब यहाँ पे HDFC Bank की तरफ से एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है and I am damn sure आप लोगों ने आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज का नाम डेफिनेटली सुना होगा। इस ब्रोकरेज फर्म ने जो है HDFC Bank के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो 1850 रुपीस का दिया है। तो लगभग चौदह सौ इकसठ रुपए से लेकर के साढ़े अठारह सौ रुपए यानी कि अठारह सौ पचास रुपए तक की एक जो तेजी है वो यहाँ पे आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज एक्सपेक्ट करके चल रहा है HDFC Bank के शेयर के अंदर में। अब नो डाउट ये बैंक फंडामेंटली फाइनेंशियली काफी स्ट्रांग है एंड यहाँ पे इंडिया के अंदर में टॉप मोस्ट बैंक्स में से एक है और पूरे के पूरे बैंकिंग इंडेक्स को यानी कि बैंक निफ्टी को लीड करता आ रहा है। HDFC Bank के शेयर में काफी लंबे टाइम से कोई भी एक बड़ा पॉजिटिव मोमेंटम हमें देखने को नहीं मिला एंड काफी हाई प्रोबेबिलिटी बनती है आने वाले कुछ हफ्तों के अंदर में या फिर एक डेढ़ महीने के अंदर में इस कंपनी के शेयर पे हमें एक अच्छा मोमेंटम देखने को मिल जाए। तो अगर आप लोग चाहें डेफिनेटली HDFC Bank के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। बाकी रही बात ये जो एक हज़ार आठ सौ पचास रुपए का टारगेट है ये आपका मिड टर्म का टारगेट रहने वाला है, तो जरूर से कंपनी के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर लीजिएगा। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है state bank of India. Company का जो एनएससी कोड है वो है SBIN। आज की ट्रेडिंग सेशन में SBI bank के शेयर पे हमें एक परसेंट से ज्यादा की तेजी देखने को मिली थी और कंपनी के शेयर का जो क्लोजिंग प्राइस था एट हंड्रेड एंड सेवनटीन रुपीस का था। अब SBI bank की तरफ से एक काफी बड़ी एंड एक पॉजिटिव अपडेट निकल करके आ रही है। बेसिकली यहाँ पे एंटीक्यू करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है एंड एंटीक्यू ने जो है SBI bank के शेयर के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और यहाँ पे जो टारगेट प्राइस दिया गया है वो नाइन हंड्रेड रुपीस का दिया है। तो लगभग आठ सौ सत्रह रुपए से लेकर के नौ सौ रुपए तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे एंटीक्यू एक्सपेक्ट करके चल रहा है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के शेयर के अंदर में। अब देखा जाए SBI bank कोई छोटा मोटा बैंक तो है नहीं, इंडिया का सबसे बड़ा बैंक है एंड यहाँ पे पीएसयू यूनिट होने की वजह से गवर्नमेंट का पूरा सपोर्ट और इन्वेस्टर का पूरा ट्रस्ट कंपनी के ऊपर में बना रहता है। हालांकि एक चीज आपको नोटिस हुई होगी कि SBI bank के शेयर के अंदर में काफी कम बार ऐसा होता है कि कोई बड़ा अपसाइड मोमेंटम एक दो दिन के अंदर में हमें देखने को मिले। तो इन शॉर्ट अगर बताऊं, काफी स्लो एंड स्टेडी मूव करता है कंपनी का शेयर, ऊपर जाता हुआ आपको डेफिनेटली देखने को मिलेगा, लेकिन काफी धीरे धीरे और काफी स्लोली। और यही जो नौ सौ रुपए का टारगेट है, वैसे तो शॉर्ट टर्म के हिसाब से टारगेट बनता है, बट हो सकता है SBI bank का शेयर है तो मिड टर्म तक का टाइम लग जाए। अगर आप लोग चाहें तो डेफिनेटली SBI bank के शेयर को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड कर सकते हैं। आपका इन्वेस्टमेंट जो है काफी हद तक सेफ एंड सिक्योर रहेगा एंड काफी इजीली आपको नाइन हंड्रेड रुपीस का टारगेट जो है अचीव होता हुआ देखने को मिल जाएगा। बाकी SBI bank और HDFC Bank दोनों कंपनीज के शेयर्स के ऊपर में नजर बना के रखिएगा। एंड इन दोनों के अलावा आपको जिस भी कंपनी के शेयर को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो उस पर्टिकुलर शेयर को आपको उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही 10 स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो डेफिनेटली वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.